हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। ये देखिए फ्रेंड्स, आज फिर से मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल और यूनिक वीडियो लेके आई हूँ। इस तरह से सूटों से बची हुई कतरन्स के साथ हम बहुत ही सुंदर सा एक डीआईवाई रेडी करने वाली है। देखिए इस तरह से एक सूट का बचे हुए पीस है और एक ये दूसरे सूट का बची हुई कतरन है फ्रेंड। इन दोनों का यूज़ करके हम बहुत ही सुंदर सा एक डीआईवाई रेडी करने वाले। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। मैंने इस तरह से मैंने पीसीस को कट कर लिया है और उन्हें प्रेस कर लिया है। तो दोनों फैब्रिक को हमें मिक्स एंड मैच करके इसके ऊपर स्टिचिंग करनी है। देखिए इस तरह से मैंने फैब्रिक को कट किया, इसके ऊपर इस तरह से रखते हो। रैंडमली मैंने इन्हें कट किया, आप किसी भी शेप में इन्हें कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने इसको ये शेप दी है। इन दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई करनी है और फिर हम इसे खोल देंगे। इसी तरह एक एक करके सारी पट्टियों को हम ज्वाइंट कर देंगे। देखिए इस तरह से मैंने एक आटा बैग लिया, आटा बैग के ऊपर रख के मैंने एक पीस को सील लिया है। देखिए इस तरह से मैंने इस पर सिलाई कर ली है। हमारी सिलाई हो गई है। अब मैं इसको इस तरह से दूसरी तरफ टर्न कर देती हूँ और इसके ऊपर मैं दूसरे फैब्रिक को रखते हुए इसके ऊपर सिलाई करूँगी। ये देखिए दूसरा फैब्रिक जो हमने कट किया था उसको इसके ऊपर रखते हुए मैं फिर से इसको स्टिच कर देती हूँ। देखिए इस तरह से थोड़ा टाइटली हम इसे खींचेंगे और इसके ऊपर फिर इससे सिलाई लगाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसके ऊपर सिलाई लगानी है। कपड़े को टाइटली पकड़ते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है, बिल्कुल इक्वल। ये देखिए इस तरह से, और फिर से इसको ओपन कर दीजिए और दूसरे कपड़े को रखते हुए इस पर फिर से हम सिलाई कर देते हैं। इस तरह से वन बाय वन हम सभी पीसीस को जोड़ लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से मैंने फोर पीसीस को आपस में जोड़ लिया है। इस तरह से देखिए कुछ पैटर्न रेडी हुआ है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, एक हमें प्लेट लेनी है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से मैंने एक प्लेट ली है। ये देखिए इस तरह से रखते हुए प्लेट को हमें इसके चारों तरफ निशान लगा लेना है एक सर्कल का, जिससे क्या होगा फ्रेंड्स, कटिंग करना हमें ईजी हो जाएगा। देखिए इस तरह से चौक के साथ मैंने इसके चारों तरफ निशान लगा लिया है। ये निशान लगाने के बाद हमें इसके चारों तरफ सिलाई कर लेनी है। ये देखिए मैंने इस पर पूरे पे सिलाई भी कर ली है। अब हमें इसको चारों तरफ से कट कर देना है। जहाँ हमने निशान लगाया वहाँ से हम इसको इसकी कटिंग कर देते हैं। इस तरह के फ्रेंड्स हमें टू पीस रेडी करने हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैंने एक वन पीस रेडी कर लिया है और इसकी चारों तरफ से कटिंग कर ली। जो एक्स्ट्रा धागे मैं उसे भी कट कर देती हूँ। इस तरह से मैंने दोनों पीसीस को रेडी कर लिया है। अब इसकी देखिए जो हमने रेडी किया इसकी मेजरमेंट कितनी है, यहाँ से देखिए एट एंड हाफ इंच के दोनों सर्कल रेडी हुए हैं। एट एंड हाफ इंच के टू सर्कल मैंने रेडी किए। इनकी बैक साइड में देखिए मैंने इस तरह से जो राइस बैग लगाया था वो दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, इसलिए इसके नीचे के लिए मैंने एक कपड़ा और लिया वाइट कलर का, और वो मैं इसके ऊपर इसको रखते हुए इसको चारों तरफ सिलाई कर दूंगी। ये देखिए इस तरह से मैंने दोनों पे सिलाई कर ली है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से एक पार्ट को फोल्ड करते हुए इसका मिड पार्ट निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर दिया मैंने। यहाँ से मैं मिड का निशान लगा देती हूँ, ऊपर की साइड भी और नीचे की साइड भी।
देखिए इस तरह से। अब हमें क्या करना है कि इंची टेप की हेल्प से ऊपर की साइड, इस साइड भी हमें टू इंच पे निशान लगाना है और सेम इसी तरह हमें दूसरी साइड भी टू इंच पे निशान लगाना है। जो बीच का पार्ट रह जाएगा फ्रेंड्स, इस पर हम जिप लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने एक जिप ले ली है। इस तरह से रखते हुए यहाँ से हमें स्टिच करते हुए गोल गोल घुमाते हुए जहाँ तक हमने निशान लगाया वहाँ तक हम इसको स्टिच करेंगे दोनों पार्ट्स पर। एक पार्ट, ये देखिए जिप को मैं अलग कर लेती हूँ, एक पार्ट को हम इस पर अटैच करेंगे और एक पार्ट को हम इस पर अटैच करेंगे, ठीक है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। देखिए जहाँ से हमने निशान लगाया फ्रेंड्स वहीं से हम स्टिचिंग करना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से रखते हुए गोल गोल घुमाते हुए हमने इसके ऊपर स्टिच कर लिया इस तरह से एक पार्ट पर। सेम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए अब हम इस पर टॉप स्टिच लगा लें। सेम इसी तरह हमें दूसरे पार्ट को भी रेडी करना है। ये देखिए इस तरह से मैंने दोनों पार्ट्स को रेडी कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से जहाँ से हमने निशान लगाया था वहाँ से दोनों पार्ट्स को मिलाते हुए देखो दोनों की जो सीधी साइड है बाहर की तरफ रखते हुए मैंने इसको पिन से सिक्योर कर लिया। सेम इसी तरह मैंने दूसरी साइड भी पिन लगा ली। अब हमें क्या करना है, अब हमें जिप में रनर डालना है फ्रेंड्स, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमारा जिप में भी रनर इंसर्ट हो गया है, ठीक है। अब हम ये पिन पिन निकाल देते हैं फ्रेंड्स दोनों साइड से और इसको जिप के रनर को आगे तक हम बंद कर देते हैं, ठीक है। और जो जिप का एक्स्ट्रा पार्ट है हम उसे कट कर देंगे फ्रेंड्स दोनों साइड से, ठीक है। अब हम इसको उल्टा कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ से मैं इसको उल्टा कर लेती हूँ इस तरह से। इस तरह से हमारी जिप इस पर लग गई है। जो एक्स्ट्रा पार्ट है मैं उसे कट कर दूँगी। इस तरह से मैंने एक पट्टी ली है। इस पट्टी को इस तरह से one time two time fold करते हुए मैं इसके पूरे पे सिलाई लगा लेती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। ऊपर की साइड से थ्री एंड हाफ इंच पे मैं एक कट लगाऊंगी। तो थ्री एंड हाफ इंच की दो पट्टियाँ मैंने कट कर ली है। उनको फोल्ड करते हुए इस तरह से यहाँ रखते हुए मैं इसके चारों तरफ सिलाई कर दूंगी। एक पट्टी एक साइड, एक पट्टी दूसरी साइड लगाते हुए मैं स्टिच करूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए मैंने दूसरी साइड भी पट्टी डाल दी अंदर की तरफ, ठीक है। जो खुला हिस्सा है वो बाहर की तरफ रखना है, जो बंद हिस्सा है वो अंदर की तरफ रखते हुए किनारे पे जहाँ जिप लगी है, और मैं इसको यहाँ से सील दूंगी। देखिए सिलाई हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, इसके चारों तरफ रफ एजिस को फिनिश करने के लिए मैंने एक पट्टी ली है और इस तरह से रखते हुए उस पर सिलाई करते हुए मैं इसको चारों तरफ स्टिच कर लूँगी, ताकि जो ये रफ एजिस है वो हमारे बिल्कुल दिखाई ना दे, बिल्कुल क्लीन हो जाए। और एक पाइपिंग सी मैं इस पर निकाल दूँगी फ्रेंड्स। इस तरह से मैंने इस पर चारों तरफ पाइपिंग सी निकाल दी है। इस तरह से सारे रफ एजेस क्लीन हो गए। जहाँ जिप लगी वहाँ से मैं इसको सीधा कर लेती हूँ फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने इसको सीधा कर लिया है। इसके किनारों को अच्छे से निकाल लीजिए, नॉक्स वगैरह। ये देखिए बिल्कुल बहुत ही सुंदर सा ये पाउच हमारा, राउंड शेप का पाउच हमारा रेडी हो गया फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए इस तरह से जो मैंने दो लूप लगाई, यहाँ से आप इसका हैंडल भी लगा सकते हैं इसमें।
डोरी वगैरह डाल सकते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से वो डोरी लग जाएगी। अदरवाइज़ ये पाउच ऐसे भी एज टी सुंदर लग रहा है। आपको जैसे यूज़ करना वैसे इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। बच्चे भी इसे स्टेशनरी वगैरह का सामान रख के इसे यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, या बच्चों की क्लिप वगैरह रख सकते हैं इसके अंदर। हम अपना मेकअप का सामान भी रख सकते हैं, जैसे बटन्स वगैरह भी रख सकते हैं, मार्केट में भी इसको ले जा सकते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए मोबाइल वगैरह भी इसमें ईजिली आ जाता है। थोड़े बहुत पैसे रखने वो भी रख हम इसको रख सकते हैं। इस तरह के अगर हम काफ़ी सारे पीसेस बनाए तो फ्रेंड्स इनको हम सेल बेचते हैं। पाँच से दस मिनट लगती है फ्रेंड्स इन्हें बनाने में, और वेस्ट कर्तन से हमने इसे बनाया है। अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितना उसके वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फ्रेंड्स। Thank you friends. इस तरह से देखिए मैंने काफ़ी सारे बटन इसमें डाले हैं। इस तरह से बटन वगैरह रखने के लिए भी बहुत ही प्यारी सी ये किट है। बहुत ही कम जगह फ्रेंड्स ये लेगी। इसके ऊपर एक दो तीन चार करके लेयर हम ड्रॉर में रख सकते हैं। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो।